नमस्कार दोस्तो अभी अभी की सबसे बड़ी बिग ब्रेकिंग निउज अभी अभी दो मिनट पहले सो गाउं डूब गए हैं कोटा बेराज से लगातार पानी डिस्चारज करने तथा सिंध और पार्वती नदी के उफान पर आनिक योजे से चंबल का जलिस्तर लगातार बढ़ता जा रहा है राज घाट पुल पर चंबल खत्रे के निसान से आठ मीटर उपर वे रही है पूरा का पूरा राज घाट डूब गया है इस वक्त की सबसे बड़ी खबर पांच पुल दूबे हुए हैं जिनमें से दो पुल तूट गए हैं चंबल की बाड ने मुरेना जुले के करीब दो सेकड़ों गाउं को अपनी चपेट में लिया है जिनमें से करीब 80 गाउं पानी में डूब गए हैं और सो से अधिक गाउं दूस्तों टापू बन गए हैं जिनें खाली करने के और्ड दूस्तों जारी हुए हैं सरक्षित इस तार पर पहुँचा जा रहा है लगबग 80,000 से जादा लोग बाड की चपेट में आ गए हैं बाड पीडितों के बचा और रहत कारे के लिए NDRP और SDRP के बाद दूस्तों अब सेना ने मोर्चा समाल लिया है सेना ने हेलिकॉप्टर से आज रेस्क्यू करके दो गाओं से लगबग 50 लोग को सरक्षित बाहर निकाल लिया है लोग को बाहर निकालने के साथ बाड में भसे लोग के लिए हेलिकॉप्टर से भोजन के पेकेट और दूस्तों दवाईया भी बाटी जा रही है जानकारी के अनुसार चंबल की बाड़ से चंबल घाटी में हाहाकार मचा हुआ है आज सुबह दुस्तो राज घाट पुल पर चंबल 146 के निसान पर पहुँच गई है खत्रे के निसान से 8 मीटर उपर होते ही चंबल नदिन के किनारे बसे गाउं दूस्तो पूरी तरके से डूब गए है सौ गाउं दूस्तो टापू बन गए है जिसकी ओज़े से हड़कंप मचा हुआ है और दूस्तो लग बगए एक हजार से जादा जानौर बह गए है सेकुड लोग की मोत हो गई है और दूस्तो यहां पर आपको ज़दे हाहा कार मचा हुआ है बीते दिन भी दूस्तो ताबर तोड बारिस हुई है और अगले दूस्तो दो घंटों के भीतर ताबर तोड बारिस होने की पिरवल सम्भावना है कई हज़ार लोग दोस्तो फसे हुए हैं जिने जल्द ही दोस्तो वायू सेना बाहर निकालने वाली है और बंगाल की खाड़ी से उठा चक्रवाती तूफान बेकाबू हो जाएगा इस समय दोस्तो लगभग 28 जिलो में मूसलाधार से अतियंत मूसलाधार बारिस होगी कई सडके दोस्तो तूट गई है और कई नेशनल हाईवे पानी में डूब गए हैं जिसके उज़े से यातायात भी प्रभावित हो रहा है इस समय तीन से चार नदियां दोस्तो बेकाबू हो गई हैं चंबल के अलावा दोस्तो आपके गंभीरी और काली सिंध नदी भी दोस् के लिए गिर रही है और आपकी छेत्र का मौसम कैसा है कॉमेंट में लिखें चैनल को सब्सक्रेल करें